Welcome to our channel दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे तथा आप लोग का बिहार शिक्षक बहाली परीक्षा की तैयारी जोरों शोरों से चल रही होगी। अब आप पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी ढीला सिली ना करें, जितना भी टाइम मिले एकदम हार्डवर्क कीजिए, मेहनत कीजिए। इस बार आपको बीपीएससी से शिक्षक बन जाना है। तो जैसे कि हम लोग को पता है कि ये सीरीज जो चल रहा है हम लोग का जियोग्राफी का मोस्ट जो इम्पोर्टेंट बीपीएससी का previous year question है तथा जो एक्सपेक्टेड रहने वाले हैं बिहार शिक्षक बहाली 2023 के नज़रिए से, उसके लेकर ये क्लास चल रहा है। तो इससे पहले हम लोगों ने हिस्ट्री का क्लास को टोटल का टोटल जो बीपीएससी में प्रीवियस ईयर सवाल पूछे जा चुके हैं उसको ऑलमोस्ट ख़त्म कर लिए हैं। अगर के बहुत सारे लोग जो नए होंगे, अगर वो क्लास नहीं देखे होंगे तो जाकर वो क्लास देख ले अगर हिस्ट्री को देखना चाहते हैं तो। ये ज्योग्राफी का क्लास है, क्लास ये टू है, वन क्लास ऑलरेडी हो चुका है, चैनल पे अपलोडेड है, जाकर आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो बिना देर किए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तथा अगर के आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए तथा वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर लीजिए। तो बिना देर किए चलिए हम लोग इस क्लास को शुरू करते हैं। और हाँ, धीरे धीरे अब हम लोग जो नंबर्स ऑफ क्वेश्चन है उसको थोड़ा इंक्रीज करेंगे ताकि अब जल्दी से जल्दी ज्योग्राफी ख़त्म हो जाए, क्योंकि ज्योग्राफी बहुत ही अपने आप में ही बहुत बड़ा एक चैप्टर हो जाता है। इसी के लिए थोड़ा थोड़ा हम क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा बढ़ाएंगे कि ताकि अपने समय से <coughs> सॉरी सॉरी समय से ख़त्म हो जाए। ठीक है, तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसे ही यहाँ पे हम लोग पहला क्लास स्टार्ट होता है, पहला सवाल जो है, शिवालिक पहाड़ियाँ निम्न से किसका हिस्सा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्त वो हो जाएगा हिमालय। शिवालिक जो पहाड़ियाँ हैं वो हिमालय का हिस्सा है। दूसरा सवाल है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण कब हुआ? कौन से काल में शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ? तो <clears throat> वो हो जाएगा सेनोजोइक काल में। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, लघु हिमालय स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो इसका ऑप्शन आप पढ़ लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम में अगर यही ऑप्शन मिले तो दिमाग में हिट कर जाए। तो इसका जो राइट आंसर होगा लघु हिमालय शिवालिक और महान हिमालय के बीच में स्थित है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, निम्न में से कौन सा सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है? नवीन पर्वत श्रेणी कौन सा है? शिवालिक मेरा सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है। और सबसे प्राचीन अगर पूछेगा पर्वत श्रेणी तो हो जाएगा अरावली। तो ये दोनों सवाल आप लोग याद रखिएगा। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न में से श्रेणियों में से सबसे नवीनतम कौन सा है? ये <clears throat> पूछ रहा है पर्वत श्रेणियों में से, जो ऑप्शन दिया है उसके अनुसार हम देखेंगे तो जो राइट मेरा ऑप्शन आंसर होगा वो होगा पटकोई श्रेणियाँ। ठीक है, तो पटकोई श्रेणियाँ नॉर्थ ईस्ट में पाई जाती है। कौन कौन से राज्य में? असम में, मणिपुर में, मेघालय में, मिजोरम में और नागालैंड में पाई जाती है। कभी कभी सवाल दे देता है कि कौन से राज्य में पटकोई श्रेणियाँ नहीं पाई जाती हैं, तो ऑप्शन में रहता है त्रिपुरा। आलो, तो आप लोग त्रिपुरा को आराम से टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है मेरा, पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है, कहाँ पे पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर होता है ये जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। नेक्स्ट सवाल, निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को, को अटल टनल पार करती है? तो ये पार करती है पूर्वी पीर पंजाल को, जम्मू कश्मीर में जो स्थित है। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से कौन अक्साई चीन का भाग है? तो कौन सा अक्साई चीन का भाग है? तो हो जाएगा लद्दाख का पहाड़। ठीक, लद्दाख के पहाड़ पर अक्साई चीन का <clears throat> है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम श्रेणी के कैटेगरी में आती है? अभी थोड़ा देर पहले हम लोग बताएं, अरावली सबसे नवीन नवीनतम, सॉरी सॉरी ये नहीं, इसका जो सवाल है यहाँ पे, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम श्रेणी है, यानी कि श्रेणी के बारे में पूछ रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा हिमालय श्रेणी। अरावली तो सबसे प्राचीन है। ठीक, और उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, हिमालय पर्वत श्रेणियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? यानी कि हिमालय जहाँ पे नहीं है, ऑप्शन उत्तराखंड, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्त वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में हमारा हिमालय नहीं है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, मणिपुर पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन एक सुंदर उदाहरण है। किसका उदाहरण है? तो उसका जो राइट आंसर होगा सरोवरीय मैदान का। सरोवरीय मैदान उसको कहते हैं जहाँ पे मान चलिए बहुत सालों पहले वहाँ पे कोई झील था, समुंदर था या कुछ था, और उसके नीचे में तलछटी जमा होते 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 पानी सूख जाता है और ये एक मैदान बन जाता है, उसी को हम लोग सरोवरीय मैदान बोलते हैं। ठीक, आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट सवाल है मेरा, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा हो जाएगा कश्मीर हिमालय में। कश्मीर हिमालय का ये क्षेत्र जो जाफरान केसर होता है उसके लिए ये फेमस क्षेत्र है। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, कैलाश पर्वत निम्न में से किस क्षेत्र में अवस्थित है? तो कौन सा क्षेत्र में अवस्थित है? तो उसका जो राइट आंसर होगा तिब्बत में अवस्थित है कैलाश पर्वत। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है मेरा, भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो कौन सी है सबसे प्राचीनतम? जैसा कि अभी हम बताया आप लोग, अरावली सबसे प्राचीनतम है, शिवालिक सबसे न्यू है। <clears throat> ठीक, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करें तथा अपने दोस्तों के पास शेयर कर दे जो भी इस टाइप की वीडियो देखते हैं या तैयारी कर रहे हैं। ये वीडियो कोई ज़रूरी नहीं है कि केवल केवल और आपका बीपीएससी जो शिक्षक बहाली है उसी में, ये सभी एग्जाम के लिए कॉमन है, सब एग्जाम में ये सब सवाल पूछते हैं। ठीक, आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। पढ़ते रहिए आप लोग अच्छे ढंग से। नेक्स्ट सवाल है, अरावली श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है राजस्थान में अरावली श्रेणियाँ। <clears throat> निम्न में से कौन रेजिड्यूल पर्वत का उदाहरण है? ये तो अब इस सवाल को अगर के दे दिया जाए नॉर्मली तो बहुत सारे कैंडिडेट मारेंगे ही नहीं, बोल देंगे कि बहुत हार्ड सवाल आया था। लेकिन रेजिड्यूल के जब हम हिंदी बताएंगे ना तो बोलेंगे ये तो आसान सवाल है। रेजिड्यूल पर्वत उसको बोलते हैं, यानी कि अवशिष्ट पर्वत को हम लोग रेजिड्यूल पर्वत बोलते हैं। जैसे ही अवशिष्ट करेंगे ना तो सबका सब मार देंगे कि अरावली हो जाएगा, अरावली हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, जो अवशिष्ट पर्वत यानी रेजिड्यूल पर्वत का उदाहरण है वो हो जाएगा अरावली। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये सबसे दक्षिण भारत की चोटी है अनाईमुडी, अनाईमुडी जो है, ठीक। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है, वो स्थित है सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। एक तरफ नर्मदा रहती है, एक तरफ ताप्ती, और बीच में यहाँ से सतपुड़ा की पहाड़ियाँ मेरा यहाँ पे स्थित है, ठीक। आशा करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है मेरा, निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाटी पश्चिमी घाटी से मिलता है? तो वो मिलता है नीलगिरी की पहाड़ियाँ, ठीक। नीलगिरी की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है बताएंगे आपको हम। डोडा बेटा जो चोटी, चोटी है वो किसकी चोटी है? वो चोटी है नीलगिरी पहाड़ियाँ की चोटी है, ठीक। नेक्स्ट सवाल है, नीलगिरी पर्वत जिस राज्य में स्थित है वो कौन सा राज्य है? तो वो राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु में नीलगिरी पर्वत स्थित है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है मेरा, भारत की निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी में केवल एक ही राज्य में फैली हुई है? तो कौन सी है? अजंता, केवल ये महाराष्ट्र में फैली हुई है। आशा करता हूँ कि आप लोग समझ रहे होंगे, वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप लोग का वीडियो सेशन कैसा लगता है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? तो कहलाते हैं सह्याद्री कहलाते हैं, ठीक है। आप डायरेक्ट ये सवाल देख सकते हैं, बीपीएससी 2000 में पूछा जा चुका है, तो चांसेस हैं कि आपके भी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, ठीक। कार्डमम पहाड़ियाँ जिन राज्यों की सीमाओं पर स्थित है वो कौन कौन से राज्य हैं? कार्डमम पहाड़ियाँ को इलायची के पहाड़ियाँ भी कहा जाता है, मसालों की पहाड़ियाँ भी कहा जाता है। तो कार्डमम के जब आपको कुछ भी पूछ सकता है, आप लोग याद रखिएगा। वो जो स्थित है वो स्थित है केरल एवं तमिलनाडु के बॉर्डर पे, ठीक, सीमाओं के बीच में स्थित है। नेक्स्ट सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? कौन सा मतलब कहाँ पे ये स्थित है सेवराय की पहाड़ियाँ? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्त वो हो जाएगा मेरा तमिलनाडु, तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? कौन सा? तो ये इसका राइट आंसर होगा मांडव की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र में स्थित नहीं है। देख रहे हैं सारा मैं जितना भी सवाल लिया हूँ आप सबका पीसीएस का लिया हूँ कि हो सकता है कभी मान के चलिए जो यूपी पीसीएस में पूछा है इस बार bihar teacher में पूछ दे। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा होगा, जल्दी से लाइक मारिए। नेक्स्ट सवाल है मेरा, महादेव पहाड़ियाँ का भाग है, किसका भाग है महादेव पहाड़ियाँ भाई? तो भाग है मेरा सतपुड़ा का, ठीक। आशा करता हूँ आप लोग को अच्छा लग रहा होगा वीडियो। फिर नेक्स्ट सवाल है मेरा, धूपगढ़ चोटी स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो वो स्थित है सतपुड़ा रेंज। सतपुड़ा रेंज की सबसे हाईएस्ट जो चोटी है वो धूपगढ़ है तथा ये स्थित है मध्य प्रदेश के पंचमढ़ी में। ये सब भी थोड़ा थोड़ा याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है मेरा, कड़ाई कनौल किस राज्य में, किस पहाड़ी में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्त वो हो जाएगा पालनी पहाड़ी। पालनी पहाड़ी के अंदर में कोडाई कनौल स्थित है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> सॉरी, नेक्स्ट सवाल है मेरा, कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? तो ऑल द सब लोग जानते हैं माउंट एवरेस्ट से ही ऊंचा क्या ही हो सकता है। अब उसके बाद नेक्स्ट सवाल है मेरा, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई। जो प्रथम भारतीय नारी के बारे में पूछ रहा है तो भारतीय नारी सबसे पहले कौन थी? बछेंद्री पाल, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में ये माउंट एवरेस्ट को फतह की थी। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला जो थी <clears throat> वो थी जुंको तबई थी। ठीक, ये जापान की थी, 1975 ईस्वी में ये चढ़ी थी। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, दो बार दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय पाने वाली पर्वतारोही कौन थी? तो वो कौन है? दो बार संतोष यादव। संतोष यादव दो बार चढ़ी हैं और सेकेंड बार भी संतोष यादव ही चढ़ी है। <clears throat> ठीक है, गला कुछ ठीक नहीं लग रहा है मेरा, कोई दिक्कत नहीं, मैं पढ़ा दूंगा। <clears throat> सॉरी सॉरी सॉरी। एवरेस्ट पर <clears throat> एवरेस्ट पर चढ़ने वाली द्वितीय भारतीय महिला कौन है? तो जैसे कि अभी हमने बताया संतोष यादव भी द्वितीय महिला है। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं दोस्त। नेक्स्ट सवाल है मेरा, भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन है? यानी कि जो भारत की है, यानी गॉडविन ऑस्टिन के टू, ये लद्दाख श्रेणी में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन है? तो पर्वत शिखर हो, हो जाएगा कंचनजंगा। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ स्थित है? तो वो स्थित है सिक्किम में। आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नंदा देवी पर्वत श्रेणी चोटी कहाँ पे स्थित है? तो ये गढ़वाल हिमालय का भाग है नंदा देवी। ये डायरेक्ट एक बार आप देख लीजिए ध्यान से, इसको दिमाग में सेट हो जाएगा। जब भी क्वेश्चन आएंगे टिक मार के आगे बढ़िए और सिलेक्शन लीजिए आप लोग। गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है? जो गुरु शिखर अरावली की सबसे ऊंची चोटी है वो स्थित है राजस्थान में। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वो कौन कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा मेरा दोस्त ऑप्शन ए धौलाधर एवं पीर पंजाल के बीच में स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है मेरा, भारत में शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? यानी कि साइलेंट वैली जो स्थित है वो स्थित है केरल में। तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। कैसा लगा वीडियो तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताएं तथा इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। दूसरा वीडियो समरी का वीडियो बहुत ही जल्द आने वाला है, थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। क्लास सेवन का साइंस का आने वाला है तथा इसका भी ये कंटिन्यू हमको दस दिन में ज्योग्राफी को हम लोग ख़त्म कर देंगे। तो चलिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्वालिटी कंटेंट के साथ, आपके साथ हम हाजिर होंगे। Okay, bye bye.